नमस्कार मैं हूँ आपकी गार्णर दोस्त नेलता गार्णिंग विद आर्ट चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है तो फ्रेंट्स ये मेरा थूजा प्नाट है इसे मैंने पोर्ट में लगाया हुआ है और बहुत ही अच्छे से ग्रो हो रहा है मैंने इसकी केयर पे एक वीडियो भी अपलोड की थी और बीज कॉलेक्ट करने की वीडियो भी मैं अपलोड कर चुकी हूँ अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूगी तो सील्स को ग्रो करने का सही समय या मंत जो है वो है अक्टूबर या नुवंबर का तो मैं इसे ग्रो करने जा रही हूँ सबसे पहले मैंने सोयल मिक्चर ले लेना है तो मैं बताती हूँ आपको मैंने कितना soil mixture और क्या लिया है और इस बीज को लगा कर हमने कहां रखना है और मैं इस वीडियो में अपनी गेंदे की जो मैंने दो दिन पहले cutting लगाई थी उसकी update भी देने वाली हूँ और उन पे अब words आ गई हैं तो वो भी दिखाने वाली हू कीजेगा चलिए शुरू करते हैं वीडियो को तो देखे फ्रेंस यह है मोर पंकी के यानि की विद्या पढ़ाई थूजा के प्लांट के जो वीज है मैंने collect किये थे कुछ दिन पहले ही वीडियो आपसे share की थी अगर आपने अपने पोदे पर अभी तक वीज collect नहीं किये ह तो अब पक गए हैं वीज आप collect कर सकते हो collect करने की पूरी वीडियो मेरे चैनल पर आप देख सकते हो देखे फ्रेंस यह cutting दो दिन पहले जो मैंने लगाई थी इस पर मैं आपको birds दिखा रही हूं किस तरह से birds आ गई है जो मैंने fertilizer गुलदाउदी में डाली थी वही fertilizer मैंने इसमें भी डाली थी तो देखे कितना चमतकारी असर हुआ है उस fertilizer का तो यह cutting छोटी छोटी सी दो दिन पहले ही लगाई थी क्योंकि इस पर rooting तो स्टार्ट हुई भी थी तो देखे words दिखा रही हूं आपको तो कुछी दिनों में इस पर फूल आ जाएंगे तो आप भी वह fertilizer की वीडियो अगर गुलदाओदी की नहीं देखी है तो जुरूर देखिए बहुत अच्छी fertilizer है और गरेलू free की fertilizer है तो आप देख सकते हैं मैंने आपको cutting की update दिखा दी है और birds भी दिखा दी है तो जो मेरा पोदा है जहां से marigold की मैंने cutting लगाई थी seedling की जो पोदें है वह भी मैं आपको दिखाती हूं तो देखिए friends यहां से मैंने cut करके जो है seedling की जो इस पे भी जो पोदे हैं नए shoots निकल रहे हैं इसकी stem पे दो-दो stems निकल कर आ रही है आपको दिखा रही हूं तो यह पोदे जो है वुशी हो जाएंगे और घने घने भी हो जाएंगे तो इसमें देख रहे हो आप holes कितने बड़े-बड़े हैं जब भी seeds लगाओ तो इतने बड़े-बड़े holes हो तो अच्छा pot रहता है वह तो cotton का कप्ड़ा ले लिया है नीचे इस तरह से विचा दूँगी ताकि soil mixer बाहर ना निकले और जितना भी पानी है excess water है वह seeds में कोपीट को फ्रेंड्स जब भी आप यूज करो दो तिन वार अच्छी तरह से दुली हुई हो क्योंकि इसमें नमक होता है नमक के कारण जो है हमारा seeds खराब हो जाता है तो इस तरह से मैंने दो कर वर्ष करके रखी हुई है आप कोपीट की जगह पर पीट मोस भी ले सकते ह को तो कोपीट और पीट मोस एक जैसी होती है थोड़ा फरक होता है तो देखी 50% मैंने लेली है यह कोपीट तो इसको अची तरह से मैं ये गुच्छे से जो है इसको तोड़ लूँगी तो देखी difference Coco Pet में ने डाल ली है मैं इसमें करीम करीब का भूषWhen किछनवेस्ट ना डालने क्यूंकि गोबर जो होती है वह बहुत गरम होती है जिससे की seeds जो है मर जाता है बहुत ज़्यादा गरम होने के कारण तो देखे 25% जो है मैंने ये वर्मी कमपोस्ट ली है जानि की कोकोपीट का half portion जो है मैंने वर्मी कमपोस्ट का लिया है तो आप इन कोकोपीट की जगह पे sand भी ले सकते हो तो जो कोकोपीट है इसमें जो भीज है बहुत ही जल्दी सप्राउट हो जाते हैं इसलिए मैंने कोकोपीट ली है तो देखे फ्रेंस वन फॉर्थ टी स्पून जो है मैं इसमें फंगी साइड पाउडर का मिला रही हूँ ताकि पोदे में किसी भी तरह की फंगस ना लगे बीजों को फंगस ना लगे और ये जो बन फॉर्थ टी स्पून है जो ये मैं ले रही हूँ सी वीड फर्टिलाइजर के दाने इसमें बरपूर मत्र में नाइट्रोजन और फासफ्रोडंस होती है जो की बीजों को स्पूरट करने में बहुत ही ह Vince उस से जो रूटिंग है बहुत जल्दी स्टार्ट होुजाती है roots जो है fast renewables की help से ही बनती है let me store for the जो है एक दिन के लिए छोड़ दिया था यह अगले दिन और जो result है दिखा रही हूं तो देखी इस तरह के से छोड़ मिच्जर रह गया है अब हम तोड़ा से महांने soil mixture गिला जो है अलगली निकाल कर रख लिया है अब मैं इसको जो सीड्स हैं इनको हलके हाथों से एक-एक इंच की दूरी पर एक-एक सीड्स रखूंगी ऐसे अराम से रखना है बीच में दवाना नहीं है स्वेल मिक्चर के तो देखिए अराम से स्प्रिंकल करें इनको तो जितने पोट में सीड्स देखिए फाइब सीड्स लगए है छह साथ सीड्स इस पोट में आएंगे अगर हम पास-पास में लगा देते हैं फोर वह अच्छी तरह से ग्रो नहीं होते एक इंच की दूरी सीड इसके लिए जरूरी है तो देखिए एक अदा सीड्स जादा भी लग जाएगा कोई बात नहीं क्योंकि सबी सीड्स जर्मिनेट नहीं होते कई बार कोई छोटा सीड होता है वह सीड्स जर्मिनेट नहीं होता जो यह गीला portion of soil mix का मैंने रखा था यह मैं इसके उपर स्प्र तो इस तरह से सारे सीर्ष जो है मैंने अच्छी तरह से सोईल मिक्चर से डख दिये हैं डखने के बाद आपने इसके उपर एक काम करना है ताकि इसमें जो हीमिडिटि लेवल बना रहे तो यह ले लिया है मैंने पॉलीथिन का लिफाफा इसको कुछ इस तरह से लगा कर मैं एक तरफ से नोट लगा दूगी आप इसके उपर धागा भी बांद सकते हैं या कोई रवड विचड़ा सकते हैं ताकि ये हमारा पॉलितिन जो है ही लेना जब इसमें गरमैश होगी अंदर ही अंदर हुमिडिटी बनी रहेगी तो इसका जो पानी है वो सूखेगा नहीं दे अभी पॉलितिन हटाना है और पॉलितिन हटाने के बाद भी आपने देखना है कि मिट्टी सूख गई है के नहीं अगर एक इंच तक की मिट्टी आपको लगे सूख ही है तभी आपने शावर के साथ हलकी मिश्टिंग इसके उपर करनी है अब इसको आपने वहां पे प्ले में रखें और अगर इसकी लेंथ ज्यादा हो जाए अगर आप इसे शेड में रखेंगे फिर इसके ये लेगी से हो जाएंगे लंबे से हो जाएंगे तो इसलिए इसे आप विंटर में जो है फुल सनलाइट में शीफ्ट करें और समर जब आए तब इसे आप सेमी शेड में आज शेड में प्लेस करें क्योंकि समर की जो तेज दूप होती है दोपैर की दव इसके जो नन्न नन्न पोदे होते हैं वो मर जाते हैं मिलते हैं किसी नेक्स अपडेट पे बाए बाए थैंक्यों फॉर वाचिंग